हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एवरीथिंग is train channel पर। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं भोपाल से चलकर अहमदाबाद जाने वाली सभी ट्रेनों के बारे में। भोपाल से जितनी भी चल ट्रेनें अहमदाबाद के लिए चलती हैं, सभी का नाम, नंबर, उनके चलने का समय, दिन, आ, सारी की सारी चीज़ें इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। जैसा कि आपको पता है कि अब जनसंख्या काफ़ी बढ़ती जा रही है भारत की, और एक ही शहर में दो तीन रेलवे स्टेशन भी होने लगे हैं। जैसे नई दिल्ली में पुरानी दिल्ली रेलवे स्टेशन, नई दिल्ली, निज़ामुद्दीन, आनंद विहार, उसी प्रकार से भोपाल में भी अब दो तीन स्टेशन हो गए हैं। जैसे हबीबगंज, जिसका अभी नया नाम बदलकर रानी कमलापति रख दिया गया है, और भोपाल जंक्शन हो गया मेन, और एक स्टेशन और है दोस्तों। वहाँ उन तीनों स्टेशनों से चलकर जितनी भी ट्रेनें अहमदाबाद को जाती हैं, सारी की सारी इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। तो जैसा कि आपको पता है कि भोपाल जंक्शन से अहमदाबाद जंक्शन के बीच में अभी तक 10 ट्रेनें रेलवे चला रही है, मतलब 10 ट्रेनें आज की डेट में आपको सेवा में उपस्थित हैं, मिल जाएंगी। भोपाल जिसका कोड BPL है और अहमदाबाद जिसका कोड ADI है। अब इसमें आगे बात करें तो ये जो 10 ट्रेनें हैं उसमें से 7 ट्रेनें मेल और एक्सप्रेस टाइप की ट्रेनें हैं, 2 सुपर फास्ट है और एक अंत्योदय टाइप की ट्रेन है। 610 किलोमीटर का सफ़र है। रेलवे के ट्रैक जो हैं 610 किलोमीटर की दूरी तय करते हैं भोपाल से अहमदाबाद के बीच में। और इसका जो मेन रूट है वो भोपाल से उज्जैन, नागदा, रतलाम और गोधरा होते हुए अहमदाबाद को पहुंचता है। अब 10 ट्रेनों में सबसे पहले नंबर की जो ट्रेन है, यहाँ पर पहला दूसरा नंबर टाइमिंग के अनुसार दिया गया है। जो रात के 12 बजे से पहले बाद स्टार्ट होती है उसको पहले नंबर पर, उसी प्रकार से आगे नंबरिंग की गई है। तो सबसे पहले नंबर की जो ट्रेन है उसका नाम है वाराणसी गांधीनगर कैपिटल सुपरफास्ट साप्ताहिक एक्सप्रेस, जिसका नंबर है 22467, जो कि 9 घंटे 25 मिनट में भोपाल से आपको अहमदाबाद पहुंचाती है। 5 स्टेशनों पर रुकती है, 619 किलोमीटर की यात्रा कवर करती है। ये दोस्तों ट्रेन मैंने बताया था तीसरा रेलवे स्टेशन संत हिरदाराम नगर है। ये भोपाल जंक्शन से 11 किलोमीटर की दूरी पर है। तो आजकल शहरों में 5-10 किलोमीटर की दूरी कोई मायने नहीं रखती है, तो आप यहाँ से भी हिरदाराम नगर से भी ट्रेन पकड़ सकते हैं। तो ये ट्रेन आपको संत हिरदाराम नगर रेलवे स्टेशन से मिलेगी सुबह चार बज के पचास मिनट पर। दिन केवल सप्ताह में एक दिन मिलेगी, यहाँ पर बृहस्पतिवार को प्लेटफॉर्म नंबर 1 से, और अहमदाबाद आपको दोपहर के दो बज के पंद्रह मिनट पर प्लेटफॉर्म नंबर 1 पर पहुँचाएगी। ये एक सुपर फास्ट टाइप की ट्रेन है। इसमें कोच की हम बात करें तो third AC, second AC, first AC coach मिलेंगे। स्लीपर और जनरल क्लास के भी कोच आपको देखने को मिल जाएंगे। दूसरे नंबर की ट्रेन है पटना अहमदाबाद एक्सप्रेस, जिसका नंबर है उन्नीस हज़ार चार सौ बाईस, जो कि ग्यारह घंटे पैंतालीस मिनट का समय लेती है, दस स्टेशनों पर रुकती है, छः सौ उन्नीस किलोमीटर की यात्रा कवर करती है। ये भी संत हिरदाराम नगर से मिलेगी प्लेटफॉर्म नंबर एक से, सुबह छः बज के, सप्ताह में केवल एक दिन बुधवार को मिलेगी और अहमदाबाद जंक्शन शाम को पाँच बज के पैंतालीस मिनट पर पहुंचाएगी प्लेटफॉर्म नंबर दो पर। ये मेल और एक्सप्रेस टाइप की ट्रेन है। अब इसमें लगने वाले कोच हम देखें तो इसमें थर्ड एसी, सेकंड एसी के डब्बे मिलेंगे, जनरल क्लास के मिलेंगे और स्लीपर क्लास के डिब्बे इसमें आपको मिल जाएंगे। अगली जो ट्रेन है उसका नाम है Gorakhpur - Ahmedabad Express, जिसका नंबर है उन्नीस हज़ार चार सौ नब्बे, जो कि दस घंटे पचास मिनट का समय लेती है, जिसके बीच में छः स्टेशनों पर रुकेगी, छः सौ उन्नीस किलोमीटर की यात्रा कवर करेगी। अब ये भी ट्रेन आपको मिलेगी संत हिरदाराम नगर से ही, शाम को पाँच बज के बीस मिनट पर मिलेगी। सप्ताह में छः दिन आपको यह ट्रेन मिलेगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं रविवार, सोमवार, मंगलवार और बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार। केवल बुधवार को यह ट्रेन नहीं है, बाकी और सारे दिन यह ट्रेन है। और अगले दिन सुबह चार बज के दस मिनट पर प्लेटफॉर्म नंबर नौ पर अहमदाबाद जंक्शन पहुंचाएगी। ये एक मेल और एक्सप्रेस टाइप की ट्रेन है। इसमें लगने वाले कोच हम देखें तो third AC, second AC, general class और स्लीपर क्लास के इसमें कोच आपको मिलेंगे। अगली जो ट्रेन है उसका नाम है कोलकाता अहमदाबाद साप्ताहिक एक्सप्रेस, जिसका नंबर है उन्नीस हज़ार चार सौ चौदह, जो कि बारह घंटे पाँच मिनट में पहुंचेगी, सात स्टेशनों पर रुकेगी, छः सौ उन्नीस किलोमीटर की यात्रा कवर करेगी। यह सप्ताह में केवल एक दिन रविवार को मिलेगी, शाम को सात बज के दस मिनट पर संत हिरदाराम नगर से मिलेगी और अहमदाबाद सुबह सात बज के पंद्रह मिनट पर प्लेटफॉर्म नंबर चार पर सोमवार को पहुंचा देगी। ये एक मेल और एक्सप्रेस टाइप की ट्रेन है। इसमें लगने वाले कोच हैं, स्लीपर क्लास मिल जाएगा आपको, थर्ड एसी, सेकंड एसी और जनरल के कोच आपको मिलेंगे। अगली जो ट्रेन है वो है Antyodaya train, Darbhanga Ahmedabad Antyodaya express इसका नाम है। पंद्रह हज़ार पाँच सौ उनसठ इसका नंबर है। ग्यारह घंटे पैंतीस मिनट का समय लेगी, छः स्टेशनों पर रुकेगी, छः सौ उन्नीस किलोमीटर कवर करेगी। सप्ताह में केवल एक दिन बृहस्पतिवार को मिलेगी, शाम को सात बज के चालीस मिनट पर संत हिरदाराम नगर से आपको मिलेगी और अहमदाबाद सुबह सात बज के पंद्रह मिनट पर शुक्रवार को पहुंचाएगी। ये अंत्योदय टाइप की ट्रेन है। इसमें सारे के सारे कोच आपको जनरल के ही मिलेंगे। अगली जो ट्रेन है उसका नाम है Jabalpur Veraval express via Itarsi, ग्यारह हज़ार चार सौ चौंसठ इसका नंबर है। बारह घंटे का समय लेगी, बाईस स्टेशनों पर रुकेगी, छः सौ तीस किलोमीटर की यात्रा कवर करेगी। सप्ताह में ये आपको पाँच दिन मिलेगी, रविवार को, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार और शनिवार को। केवल सोमवार को यह ट्रेन नहीं मिलेगी और शुक्रवार को यह ट्रेन आपको नहीं मिलेगी। यह मेन भोपाल जंक्शन से रात को आठ बज के दस मिनट पर प्लेटफॉर्म नंबर चार से मिलेगी और अगले दिन सुबह आठ बज के दस मिनट पर अहमदाबाद जंक्शन प्लेटफॉर्म नंबर एक पर पहुंचाएगी। मेल और एक्सप्रेस टाइप की यह ट्रेन है। इसमें लगने वाले कोच हम देखें तो इसमें third AC, second AC, first AC, general class और स्लीपर क्लास के कोच आपको मिलेंगे।
अगली जो ट्रेन है उसका नाम है शालीमार भुज साप्ताहिक सुपरफास्ट एक्सप्रेस, जिसका नंबर है बाईस हज़ार आठ सौ तीस, जो कि ग्यारह घंटे पैंतालीस मिनट का समय लेगी, छः स्टेशनों पर रुकेगी और ये सप्ताह में केवल एक दिन रविवार को मिलेगी, सोमवार को आपको पहुंचाएगी। रविवार को आठ बज के दस मिनट पर संत हृदयराम नगर रेलवे स्टेशन से मिलेगी और अहमदाबाद जंक्शन सुबह सात बज के पचपन मिनट पर सोमवार को प्लेटफॉर्म नंबर तीन पर आपको पहुंचाएगी। सुपरफास्ट टाइप की यह ट्रेन है। अब इसमें लगने वाले कोच हम देखें तो इसमें third AC, second AC, general और स्लीपर के कोच आपको मिलेंगे। अगली जो ट्रेन है उसका नाम है Jabalpur Veraval express वाया बीना, जिसका नंबर है ग्यारह हज़ार चार सौ छियासठ, जो ग्यारह घंटे पचपन मिनट का समय लेगी, बाईस स्टेशनों में बीच में रुकेगी और सप्ताह में केवल एक दो दिन आपको ये मिलेगी, सोमवार और शुक्रवार को। भोपाल जंक्शन रेलवे स्टेशन से मिलेगी रात को आठ बज के पंद्रह मिनट पर प्लेटफॉर्म नंबर चार पर और अहमदाबाद जंक्शन सुबह आठ बज के दस मिनट पर अगले दिन प्लेटफॉर्म नंबर एक पर पहुंचाएगी। मेल और एक्सप्रेस टाइप की यह ट्रेन है। इसमें लगने वाले कोच हम देखें तो इसमें sleeper class, general class, third AC, second AC, first AC का कोच आपको मिलेगा। अगली जो ट्रेन है उसका नाम है आसनसोल अहमदाबाद साप्ताहिक एक्सप्रेस, जिसका नंबर है उन्नीस हज़ार चार सौ छत्तीस, जो कि सोलह घंटे पंद्रह मिनट का समय लेगी, आठ स्टेशनों पर रुकेगी। यह ट्रेन आपको मिलेगी दोस्तों रानी कमलापति रेलवे स्टेशन से, यानी कि हबीबगंज जिसका पुराना नाम था। सप्ताह में केवल एक दिन संडे को आपको रविवार को मिलेगी ट्रेन रात को आठ बज के पच्चीस मिनट पर और अगले दिन दोपहर में बारह बज के चालीस मिनट पर अहमदाबाद जंक्शन पहुंचाएगी। मेल और एक्सप्रेस टाइप की है ट्रेन है। इसमें लगने वाले कोच हम देखें तो third AC, second AC, general class और स्लीपर क्लास के डिब्बे मिलेंगे। दोस्तों अभी तक जितनी ट्रेनें थी उसमें पेंट्री कार का डब्बा नहीं था, लेकिन इस ट्रेन में पेंट्री कार का भी डब्बा आपको मिलेगा। अगली जो ट्रेन है वो है Barauni Ahmedabad एक्सप्रेस, जो कि जिसका नंबर है उन्नीस हज़ार चार सौ चौरासी, सोलह घंटे पंद्रह मिनट का समय लेगी, आठ स्टेशनों पर रुकेगी और ये आपको मिलेगी रानी कमलापति रेलवे स्टेशन से रात को आठ बज के पच्चीस मिनट पर। सप्ताह में छः दिन यह ट्रेन मिलेगी, केवल रविवार को छोड़ के बाकी सारे दिन यह ट्रेन चलती है। और अगले दिन बारह बज के चालीस मिनट पर अहमदाबाद जंक्शन आपको पहुंचाएगी दोपहर में। मेल और एक्सप्रेस टाइप की यह ट्रेन है। इसमें लगने वाले कोच की बात करें तो third AC, second AC, general class, sleeper class के मिलेंगे डिब्बे और पेंट्री कार का भी इसमें डिब्बा मिल जाएगा। तो इस प्रकार टोटल दोस्तों दस ट्रेनें हैं जो कि अभी भोपाल से अहमदाबाद के बीच में चलाई जा रही हैं। धन्यवाद।